नमस्कार दोस्तों, फसल ज्ञान चैनल में आप सबका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे उन पोषक तत्वों की या उन सूक्ष्म तत्वों की जो पौधे की वृद्धि के लिए और उनकी उपापचय क्रिया के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होते हैं। उनके बिना पौधों के अंदर कुछ ऐसी बीमारियाँ आ जाती हैं जो किसान भाइयों को नहीं समझ में आती कि ये किस वजह से या किस कारण से हुई हैं। उनकी अधिकता और उनकी न्यूनता दोनों ही पौधे की वृद्धि, उनके उत्पादन और उनकी क्रियाओं पर असर डालती हैं। इन पोषक तत्वों के बारे में किसान भाइयों को पता ही नहीं होता कि ये भी पौधे की वृद्धि के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं। हमारे किसान भाई ज़्यादातर नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश तक ही सीमित रहते हैं या इसके अलावा सल्फर, ज़िंक का भी इस्तेमाल कभी-कभी किसान भाई करते रहते हैं। एक बोरॉन तत्व का भी किसान भाई इस्तेमाल करते हैं। इन सूक्ष्म तत्वों को मेनली दो तरह के हिस्सों में बांटा जाता है, वृद्ध तत्व और सूक्ष्म तत्व। वृद्ध तत्वों में carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, potash, calcium, sulphur, magnesium ये तत्व आते हैं। आपको पता ही होगा कि हम कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बाहर से या ऊपर से पेड़ या फसलों को हम नहीं देते हैं। कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पौधे हवा से सीधे ही प्राप्त करते हैं। इन तीनों तत्वों के अलावा जो भी तत्व और बचे हैं उन तत्वों को किसान या तो मिट्टी के माध्यम से या स्प्रे के माध्यम से पौधों को देते हैं, जिससे उनकी ग्रोथ होती है। हमारे किसान भाइयों को पता होता है कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश ये तीन तरह के तत्व किसान भाई अच्छी तरह से ज़मीन में देते भी हैं और इनका बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखते भी हैं। जब हरित क्रांति चालू हुई थी उस वक्त इस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा महत्व हुआ था और नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश की उस समय से ही लागत और खपत बहुत तेज़ी से बढ़ती आ रही है। समय के साथ में इनकी मात्रा खेत के अंदर इतनी हो गई है कि हमें इनको बाहर से देने की आवश्यकता अब नहीं होती। फिर भी नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश ये अभिन्न अंग हैं पेड़ की वृद्धि के लिए। इसके अलावा कैल्शियम, सल्फर, मैग्नीशियम, फेरस यानी कि लोहा, बोरोन, क्लोरीन, मैगनीज, ज़िंक यानी जस्ता, कॉपर यानी तांबा, मोलिब्डेनम और निकिल, इन तत्वों की आवश्यकता पेड़ के लिए होती है। Ferrous, boron, chlorine, manganese, zinc, copper, molybdenum और निकिल, इनको हम सूक्ष्म तत्व कहते हैं। सूक्ष्म तत्व को ऐसा समझिएगा कि जिनकी मात्रा पौधे के लिए बहुत ही कम होती है लेकिन ज़रूरी होती है, उनको हम सूक्ष्म तत्व कहते हैं। आइए हम आपको बताते हैं कि इनका हमारे पेड़ पर किस तरह से क्या महत्व होता है। हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन, इन चारों को मिलाकर लगभग पिचानवे प्रतिशत पौधे की पूर्ति खाद की होती है। बाकी बचे पाँच प्रतिशत में हम सूक्ष्म तत्व का प्रयोग करते हैं या उस बचे पाँच प्रतिशत में पौधे को सूक्ष्म तत्व की आवश्यकता होती है। इन सूक्ष्म तत्वों को साइंटिफिक भाषा में पीपीएम में नापा जाता है, यानी कि पार्ट पर मिलियन।
अब हम बात करेंगे इनकी डिफिशियंसी यानी कि कमी और इनकी एक्सेस यानी कि अधिकता से पेड़ को होने वाले नुकसान के बारे में।